हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel Khana Khajana में आपका स्वागत है। आज की video में आप लोगों के साथ kundru aur Aalu ki sabji की recipe share kar rahi hun. तो आइए शुरू करते हैं आज की video. Kundru की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमने kundru और आलू को इस तरह से पत्ते पत्ते स्लाइसेस में काट लिया है। आप kundru को जिस तरह चाहें उस शेप में काट सकते हैं और आलू को इस तरह हमने पतले पतले स्लाइसेस में काट लिया है। अब इसे उठा के हम साइड में रखते हैं, इसे बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे गर्म होने के लिए। जब कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें हम दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाए तो उसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को चटकने देंगे। जब जीरा चटक जाए तो उसमें हम कटी हुई लहसुन और साथ ही कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इन्हें हम थोड़ी देर भून लेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें कटे हुए आलू और kundru को डालेंगे। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें स्लो कर देना है। अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक डाल के इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढक करके पाँच मिनट पकाएंगे। पाँच मिनट हो गया है, आइए इसे देखते हैं। सब्जी को हमें अच्छे से अलट पलट कर देना है। अभी सब्जी हमारी पकी नहीं है, अब इसे हम ढक करके थोड़ी देर और पका लेंगे। आइए इसे देखते हैं। ये देखिए सब्जी हमारी पक चुकी है। हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे आप रोटी या पराठे के साथ गर्मा-गर्म सर्व करिए, आपको बहुत पसंद आएगा। आपको हमारा video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो प्लीज़ Like करें, Share करें, Subscribe करें। नए video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thanks for watching.